Hello guys, investment Gyan channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम TATA का एक शानदार Mutual Fund review करेंगे। इस Mutual Fund ने ओवरऑल 16% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। अगर आप इस Mutual Fund के अंदर अपना 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करके छोड़ देते हैं तो हम अलग-अलग टाइम पीरियड पर चेक करेंगे कि हमें वो 1 लाख रुपए बढ़कर कितना ज़्यादा मिलने वाला है। सबसे पहले मैं आपको दोस्तों इस Mutual Fund के ओवरऑल रिटर्न्स, जैसे मैंने बताया है, 16.15% है। वहीं इसके 5 साल के रिटर्न्स भी 16.42% है। पिछले 3 साल के इसके रिटर्न 26.56% है। पिछले एक साल में इस Mutual Fund ने 30.35% के रिटर्न्स दिए हैं। पिछले 6 महीने में 7.30% के रिटर्न्स और पिछले एक महीने में 2.88% के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। TATA के इस शानदार Mutual Fund का नाम है tata large and midcap fund. जैसा इस FUND का नाम है large and midcap fund, वैसे ही दोस्तों Share Market के अंदर जो लिस्टेड कंपनीज होती हैं, जो लार्ज कैप कैटेगरी की कंपनीज होती हैं और जो मिड कैप कैटेगरी की कंपनीज होती हैं, उन्हीं के अंदर इस Mutual Fund के पैसे को डाइवर्सिफाई किया जाता है। तो ये एक प्योरली इक्विटी Mutual Fund है और अगर आपका व्यू 5 साल या उससे ज़्यादा का है देन आप डेफिनेटली इस Mutual Fund के अंदर एसआईपी भी कर सकते हैं, यानी मंथली बेसिस पर छोटा-छोटा अमाउंट भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और वन टाइम इन्वेस्टमेंट करके भी दोस्तों इसके अंदर आप छोड़ सकते हैं। ये Mutual Fund दोस्तों 4 रेटिंग के साथ में अच्छी कैटेगरी में आता है और इसका जो FUND साइज़ है वो 4,348 करोड़ के आसपास है। ICICI bank, Varun beverages, Reliance industry, HDFC bank, state bank of India, IDFC first bank, Sundram fasteners, Bharti Airtel, Aditya Birla fashion and retail limited, Cummins India limited जैसी जो दिग्गज कंपनीज हैं उनके अंदर ये अपने पैसे को इन्वेस्ट करता है। अब दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इस Mutual Fund के अंदर अगर आप मंथली बेसिस पर एसआईपी करना चाहते हैं तो मिनिमम 500 रुपीज़ से आप शुरुआत कर सकते हैं, जबकि जो ऊपर आपको इन्वेस्टमेंट करना है वो टोटली आपके बजट के ऊपर डिपेंड करता है। आप अगर चाहें तो 1000 रुपये, 2000 रुपये, 5000 रुपये या 10,000 रुपये की एसआईपी इसके अंदर कर सकते हैं। अब दूसरे नंबर पर जो इन्वेस्टमेंट का तरीका होता है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मंथली बेसिस पर इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते, एक ही बार में इन्वेस्टमेंट करके छोड़ना चाहते हैं, तो उसको Mutual Fund में लमसम इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। लमसम इन्वेस्टमेंट आप मिनिमम 5000 रुपीज़ से शुरुआत कर सकते हैं और मैक्सिमम जितना आपका बजट हो आप उतना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब दोस्तों मान लीजिए आप इसके अंदर 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करके छोड़ देते हैं और जैसा हमने देखा है ओवरऑल इस FUND के जो रिटर्न्स हैं वो 16% के आसपास है। तो आगे आने वाले टाइम में अगर ये 16% के ही रिटर्न्स हमें देता रहता है तो एक साल के बाद में हमारा 1 लाख रुपए बढ़कर 1,16,000 रुपये हो जाएगा, क्योंकि 1,16,000 रुपये के आसपास, 16,000 रुपये के आसपास दोस्तों हमें इसके अंदर एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिल चुके होंगे। अब अगर हम 2 साल की बात करें तो दो साल में हमारा जो पैसा है, और ये सिक्सटीन परसेंट के ही रिटर्न्स देता रहता है, तो हमारा जो एस्टिमेटेड रिटर्न्स है वो चौंतीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये के हो जाएंगे और फाइनल हमारी वैल्यू एक लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ उनसठ रुपये हो चुकी होगी। ठीक है, अब दोस्तों इसी तरह से जैसे जैसे आप अपने अमाउंट को बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे ही आपका जो एस्टिमेटेड रिटर्न है और जो फाइनल वैल्यू है वो बढ़ती चली जाएगी। मान लीजिए आप पाँच साल के लिए इसके अंदर इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं तो जो टोटल इन्वेस्टमेंट हमारा है वो एक लाख रुपए का है। अगर सोलह परसेंट के ये हमें रिटर्न्स दे देता है तो पाँच साल में हमारा पैसा डबल से भी ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि एक लाख दस हज़ार रुपये के हमें एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिल चुके होंगे और फाइनल हमारी वैल्यू दो लाख दस हज़ार रुपये हो चुकी होगी। अब इसी टाइम पीरियड को बढ़ाकर अगर हम दस साल कर देते हैं तो हमारा एक लाख रुपये बढ़कर चार लाख इकतालीस हज़ार रुपये हो जाएगा, क्योंकि तीन लाख इकतालीस हज़ार रुपये के हमें एस्टिमेटेड रिटर्न्स इसके अंदर से मिल चुके होंगे। ठीक इसी तरह से अगर आप मान लीजिए अपने किसी बड़े टारगेट को अचीव करने के लिए, जैसे बच्चों की शादी या बच्चों की हायर एजुकेशन या अपने रिटायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो उस केस में मान लीजिए पच्चीस साल तक अगर आप इन्वेस्टेड रहते हैं तो आपका एक लाख रुपये बढ़कर चालीस लाख सतासी हज़ार रुपये हो जाएगा, क्योंकि उनतालीस लाख सतासी हज़ार रुपये के आपको एस्टिमेटेड रिटर्न्स इसके अंदर से मिल चुके होंगे। ठीक इसी तरह से अगर आप जैसे जैसे दोस्तों टाइम पीरियड इसके अंदर बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे आपको ज़्यादा कंपाउंड इफेक्ट इसके Mutual Fund के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब आप इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं, चाहे ये Mutual Fund हो, Tata large and midcap fund या कोई और दूसरा Mutual Fund हो, तो उसके कई सारे तरीके होते हैं। आप किसी एजेंट के थ्रू भी अपने इन्वेस्टमेंट की जर्नी को शुरू कर सकते हैं या फिर आप दोस्तों खुद से भी अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आप खुद से अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उसके बेनिफिट्स ये होते हैं कि आपको किसी भी तरह का कोई एजेंट कमीशन देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो भी आपका FUND ग्रो करेगा उसका लाभ सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा। ठीक है, तो खुद से इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप या तो ऑफिशियल वेबसाइट से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या फिर आप दोस्तों अपना डीमैट अकाउंट ओपन करके भी अपने इन्वेस्टमेंट की जर्नी को शुरू कर सकते हैं। अगर आपको अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके आप अपना डीमैट अकाउंट घर बैठे ओपन करके इस Mutual Fund के अंदर एसआईपी या फिर लमसम इन्वेस्टमेंट करके छोड़ सकते हैं। धन्यवाद।